नमस्कार दोस्तों, मैं रविंद्र आपका हार्दिक स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Indian Rojgar में। दोस्तों ये वीडियो आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाली है और एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। बहुत सारे कैंडिडेट्स की जो है कमेंट मेरे पास आ रही थी कि सर क्या हम जो है दूसरे स्टेट से Navy mr या फिर एसएसआर में अप्लाई कर सकते हैं, यानी मैं हरियाणा से बिलोंग करता हूं, क्या मैं गुजरात या फिर और किसी राज्य से फॉर्म डाल सकता हूं एमआर या फिर एसएसआर का? क्योंकि आप सभी को पता है दोस्तों पोस्टिंग जो है ऑल इंडिया यहाँ पर रहती है, तो क्या कोई भी कैंडिडेट किसी भी स्टेट का कैंडिडेट किसी भी अन्य स्टेट में अप्लाई कर सकता है? तो इसी बात को जो है मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ, विद प्रूफ आपको बताऊंगा, तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को देखते रहिएगा। और दोस्तों जितना उसके इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी भी कैंडिडेट के मन में ये डाउट न रहे। यहाँ पर मैं आपको एक बार बता देता हूँ दोस्तों, Navy mr और एसएसआर यानी मैट्रिक रिक्रूट और सीनियर सेकेंडरी रिक्रूट्स, इनमें जो कट ऑफ होती है दोस्तों वो स्टेट वाइज जाती है। आपने अभी जो है Navy ssr और एमआर का जो है रिजल्ट देखा होगा, प्रत्येक स्टेट की कट ऑफ जो है अलग अलग थी। यानी वहां पर उन्होंने क्लियरली बताया था कि जैसे कि domicile of Haryana state cut off is forty two point forty three point seven five, इस प्रकार दोस्तों यहाँ पर अलग अलग जो है कट ऑफ जाती है हर स्टेट की। यहाँ पर एक और बात मैं बता दूं दोस्तों, जो एसएसआर और एमआर होता है उसमें जो पोस्ट होती है दोस्तों वो भी स्टेट वाइज होती हैं। जितना बड़ा स्टेट होता है उतनी ज़्यादा जो है इसमें पोस्ट होती हैं। तो यहाँ पर कई बार ऐसा होता है दोस्तों, कई राज्यों की कट ऑफ जो है उम्मीद से ज़्यादा चली जाती है और कई की जो है ना के बराबर रह जाती है। तो यहाँ पर जो है स्टेट वाइज पोस्ट होने के कारण दोस्तों अलग अलग जो है कट ऑफ यहाँ पर जाती है। जैसे कि डबल ए की होगी दोस्तों ऑल इंडिया जाती है क्योंकि उसमें पूरे भारत के लिए जो है कुल पद होते हैं, लेकिन एमआर और एसएसआर में स्टेट वाइज पद होते हैं प्रत्येक स्टेट के लिए। जैसे कि हरियाणा के लिए सात हो गए, दस हो गए, यूपी के लिए चालीस हो गए, पचास हो गए, इस प्रकार दोस्तों अलग अलग जो है यहाँ पर पोस्ट होती हैं। अब सबसे बड़ा आपका डाउट आता है दोस्तों, क्या हम Navy mr SSR में किसी भी अन्य राज्य से फॉर्म भर सकते हैं? जैसे कि मैं हरियाणा का कैंडिडेट हूं, क्या मैं गुजरात से फॉर्म भर सकता हूं? आपको पता होगा हरियाणा की कट ऑफ ज़्यादा गई थी, गुजरात की कम गई थी। अगर जिन कैंडिडेट्स के मान लीजिए थर्टी मार्क्स हैं उनका हरियाणा में तो सिलेक्शन नहीं हुआ है, अगर वो गुजरात से फॉर्म डाल देते तो हंड्रेड परसेंट जो है उनका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आना था, लेकिन आप ऐसा नहीं कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप जो है किसी अन्य स्टेट से अप्लाई नहीं कर सकते हो जिस स्टेट का आपके पास डोमिसाइल है। यानी डोमिसाइल दोस्तों जो रेजिडेंस प्रूफ होता है वो आपके पास जिस भी स्टेट का है उसी स्टेट से आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये डाउट आप मन से निकाल दीजिए कि, कि, कि मैं जो है हरियाणा से बिलोंग करता हूं, क्या मैं पंजाब से, चंडीगढ़ या फिर दिल्ली से अप्लाई कर सकता हूं? ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों। जहां का आपके पास रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट है, डोमिसाइल है, वहीं से आप जो है अप्लाई कर सकते हो। तो ये जो है भूलकर भी मत अप्लाई कीजिए कि आप जो है दूसरे फॉर्म दूसरे स्टेट से अप्लाई कर दें। ऐसा दोस्तों आपको जो है अगर आपके उस स्टेट में भी क्वालिफाई मार्क्स आ गए तो अगर आप जो है ट्रेनिंग पर जाओगे I N S Chilka में, फिर आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस टाइम पर भी आपको जो है वहीं से आउट कर दिया जाएगा। और ऐसा पॉसिबल ही नहीं है दोस्तों। जब आप ऑनलाइन फॉर्म फिल करोगे वहीं पर आपको जो है पूछा जाएगा कि रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट आपका कहाँ का है। तो ये बात आपकी सबसे मेन रहती है।
तो आपको जो है ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हो, जो आपका स्टेट है, जिस स्टेट का आपके पास डोमिसाइल है, आप केवल उसी स्टेट से आवेदन कर सकते हैं एसएसआर और एमआर में। तो दोस्तों जितनी आपकी स्टेट की कट ऑफ गई है उसके अकॉर्डिंग मेहनत कीजिए और ज़्यादा मेहनत कीजिए, आप उसी स्टेट से जो है क्वालिफाई कर सकते हो। क्योंकि यहाँ पर अगर आपको टारगेट है आपका नेवी तो आप डेफिनेटली जो है प्रिपरेशन करके उस स्टेट की कट ऑफ को क्लियर कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और थोड़ी बहुत नॉलेज आपको इस वीडियो से मिली होगी। ये वीडियो बनाने का सिर्फ मेरा एक ही मोटिव था दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट्स के डाउट थे कि सर मेरे 40 मार्क्स है और मैं हरियाणा से था, लेकिन मेरा हरियाणा में सिलेक्शन नहीं हुआ, अगर मैं किसी और स्टेट से फिल करता तो मेरा डेफिनेटली सिलेक्शन हो जाता, क्या मैं अगली वैकेंसीज में ऐसा कर सकता हूँ? तो यहाँ पर आप बिल्कुल ऐसा नहीं कर सकते दोस्तों, आपको फिर से हरियाणा से अप्लाई करना पड़ेगा या फिर जिसका राज्य का आपके पास रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट है, डोमिसाइल है, वहीं से आपको अप्लाई करना होगा। और मेहनत कीजिए, डेफिनेटली आपका उसी स्टेट से सिलेक्शन हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का आइकन कुछ इस प्रकार का कर लीजिए ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। साथ ही साथ Unacademy पर जरूर से फॉलो कर लीजिए दोस्तों, एसएससी, सीएचएसएल, रेलवे, एनटीपीसी, उसके बाद दोस्तों रेलवे ग्रुप डी की प्रिपरेशन वहां पर स्टार्ट हो गई है, जरूर से जाइए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, हमें फॉलो कर लीजिए। मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ Indian Rojgar पर। जय हिंद, जय भारत।